तो दोस्तों आप सभी को मेरा नमस्कार। तो जैसा कि हम सारे लोग जानते हैं कि अभी हमारी कंपनी सेफ शॉप ने अपने प्लान में बदलाव किया है और पहले जो हमारा प्लान था उस प्लान का नाम था ज़्यादा हैप्पीनेस वाला प्लान, और अभी जो हमारा कंपनी का प्लान सुपर चार्ज प्लान आ चुका है। और आइए आज जानते हैं कि इसमें क्या-क्या बदलाव आए हैं। तो सबसे पहले तो जो हमारा इनकम, पहले जो पीयर इनकम होता था वन बिजनेस वॉल्यूम का कंपनी ढाई रुपये देती थी, वो सेम है। उसके अलावा जो रीसेल का जो इनकम देती थी रीपर्चेस का, वो भी टू पॉइंट फाइव रुपीज़ करके पर बिजनेस वॉल्यूम, वो भी सेम है। तो बदलाव कंपनी ने कहाँ कहाँ किया है आज हम वो थोड़ा जानते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले जो बदलाव किया गया है वो देखिए, इसका नाम है इंसेंटिव कोलेटेड एक्स्ट्रा आईसीई। इसका मतलब है my dear friends, जैसा कि हम सारे लोग जानते हैं, कंपनी, हमारी कंपनी में एक कैपिंग इनकम है जो कि दो लाख रुपए है, है ना। लेकिन अभी कंपनी ने क्या कर दिया है, यानी कि जैसे ही आप कैपिंग इनकम को अचीव करते हैं और कैपिंग इनकम के बाद में, यानी कि कैपिंग के लिए आपको मात्र अस्सी हजार बिजनेस वॉल्यूम तक का ही पैसा मिलता है, दो लाख रुपए, चाहे वो फर्स्ट परचेज से हो चाहे वो रीपर्चेज से हो। लेकिन अभी कंपनी ने क्या कर दिया है, अगर मान के चले कैपिंग इनकम के अलावा जो एक्स्ट्रा बिजनेस वॉल्यूम आपकी टीम से उस हफ्ते निकलते हैं उसका भी कंपनी आपको कुछ हिस्सा दे रही है। यानी कि अगर मान के चलिए अगर इस हफ्ते अगर आपका एक लाख बिजनेस वॉल्यूम निकलता है आपके डाउन से, तो अस्सी हजार बिजनेस वॉल्यूम का तो आपको दो लाख रुपए मिल जाता है, लेकिन बचा हुआ जो बीस हजार बिजनेस वॉल्यूम है उसका zero point two five percent यानी कि पांच हजार रुपये और एक्स्ट्रा आपको मिलेगा। यानी कि आपके डाउन से जितना भी बिजनेस वॉल्यूम जाएगा, कैपिंग का दो लाख तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, उसके ओवर जो बिजनेस वॉल्यूम होगा जो वॉश आउट हो जाता था पहले, उसका भी आपको zero point two two five percent आपको मिलेगा। तो इसको हम बोलते हैं इंसेंटिव कोलेटेड एक्स्ट्रा आईसीई। तो इसके बाद में हम बात करते हैं जो कंपनी रैंक इनकम दे रही थी हमें। तो दोस्तों पहले क्या था कि रैंक इनकम फिक्स्ड नहीं था, यानी कि रैंक वन में आपको जो भी इनकम मिलता था, रैंक टू में जो भी इनकम मिलता था, वो कंपनी के ओवरऑल उस मंथ के टर्नओवर के हिसाब से आपको रैंक, रैंक इनकम मिलता था। लेकिन अभी खुशी की बात यह है कंपनी ने रैंक इनकम को बिल्कुल फिक्स्ड कर दिया है। आप देख सकते हैं इस स्लाइड में कि अगर आप इस बिजनेस में रैंक वन आप जैसे ही अचीव करते हैं तो आपको सीधा सात हज़ार का चेक मिलता है। रैंक टू में आपको नौ हज़ार का चेक मिलता है, रैंक थ्री में चौंतीस हज़ार का चेक मिलता है, रैंक फोर में चौंतीस हज़ार का चेक मिलता है, रैंक फाइव में बिरासी हज़ार का चेक मिलता है, रैंक सिक्स में एक लाख अट्ठारह हज़ार का चेक आपको मिलेगा, रैंक सेवन में एक लाख बत्तीस हज़ार का चेक मिलेगा, रैंक आठ में चार लाख सत्रह हज़ार का इनकम मिलेगा, रैंक नाइन में पाँच लाख का इनकम मिलेगा, रैंक टेन में पाँच लाख का इनकम मिलेगा और रैंक इलेवन में आपको आठ लाख तैंतीस हज़ार का इनकम मिलेगा। ये इनकम रैंक का कंपनी ने फिक्स्ड कर दिया है। और इसके साथ साथ कंपनी ने और एक चीज, यानी कि कोई भी इंसान जब इस बिजनेस में ज्वाइन करता है तो जिस दिन से उसका आईडी रजिस्ट्रेशन होता है उस दिन से उस दिन से वो काउंटिंग स्टार्ट होता है। अगर मान लीजिए कोई भी इंसान रैंक वन दिए गए समय पे यानी कि तीस दिन के अंदर अगर अचीव करता है तो उसको यहाँ पे सुपर चार्ज बोनस मिलेगा। रैंक वन का जो इनकम है सात हजार वो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन उसके साथ साथ आपको तीन हजार रुपये एक्स्ट्रा मिलेगा। साथ ही साथ आप देख सकते हैं रैंक टू अगर आप 75 डेज में अचीव करते हैं तो आपको पांच हजार रुपये और एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा रैंक इनकम के साथ साथ। और इस तरीके से <coughs> हर रैंक में दिए गए समय पे अगर आप उस रैंक को अचीव करते हैं तो आप देखिए आपको ये सुपर चार्ज बोनस मिल रहा है। इसके साथ साथ आगे देखते हैं, ये है सेवन हेवन कंपनसेशन। यानी कि दोस्तों पहले क्या होता था, जब हम आप यू की पोजीशन में हैं, जब आप लेफ्ट में 200 बिजनेस वॉल्यूम और राइट में 200 बिजनेस वॉल्यूम का ज्वाइनिंग आपकी टीम के माध्यम से होता था तो आपको 1000 का चेक मिलता था। लेकिन यहाँ पे सेवन हेवन कंपनसेशन के अंदर आप देख सकते हैं वो जो 1000 का जो पेयर इनकम है वो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। साथ ही साथ अगर एक हफ्ते के अंदर अगर आपका नया सेल, जो पुराना बैलेंस है मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, अगर आपका लेफ्ट से 200 बिजनेस वॉल्यूम जाता है और राइट से 200 बिजनेस वॉल्यूम जाता है तो पेयर इनकम आपको 1000 तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके साथ साथ कंपनी आपको 1000 रुपए का बोनस देगी। ये एक हफ्ते का है। उसके नेक्स्ट में क्या है, अगर मान लीजिए एक हफ्ते के अंदर अगर आप राइट से 600 बिजनेस वॉल्यूम और लेफ्ट से 600 बिजनेस वॉल्यूम एक हफ्ते में अगर आप निकालते हैं तो पेयर इनकम आपको कितना मिलता है, 3000 तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके साथ साथ कंपनी आपको 3000 का बोनस देगी। और यहाँ पे देखिए तीसरा स्लैब में क्या है, अगर आप लेफ्ट से 1400 बिजनेस वॉल्यूम और राइट से 1400 बिजनेस वॉल्यूम निकालते हैं तो पहले कितना आता था 7000, वो आपको मिलेगा। लेकिन एक ही हफ्ते के अंदर आप लेफ्ट से 1400 बिजनेस वॉल्यूम और राइट से 1400 बिजनेस वॉल्यूम निकालते हैं तो 7000 का आपको एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा। यानी कि इन तीन स्लैब के अंदर आपकी इनकम डबल हो सकती है।
एक तो दो दो सौ बिजनेस वॉल्यूम में स्लैब वन, स्लैब टू छः छः सौ बिजनेस वॉल्यूम और स्लैब थ्री चौदह चौदह सौ बिजनेस वॉल्यूम में आपको ये बोनस मिल रहा है और इसका नाम है सेवन हेवन। तो आगे देखते हैं और क्या बदलाव है। ये है अचीवर्स कॉन्क्लेव इंसेंटिव। ये है दोस्तों, जो भी लीडर इस बिजनेस के अंदर सेफ शॉप में काम करके वो इलेवेंथ रैंक हासिल कर लेते हैं, तो इलेवेंथ रैंक हासिल करने के बाद में कंपनी उनकी जो लॉयल्टी है उसके लिए उनको रिवॉर्ड देती है। वो रिवॉर्ड क्या है कि आपका जो भी चेक बनता है वीकली चेक, उस पे आपको कंपनी हंड्रेड परसेंट बोनस देगी। अगर मान के चलिए अगर आप इलेवेंथ रैंक अचीव करने के बाद में इस हफ्ते अगर आपका एक लाख का चेक बना है तो उस पे आपको कंपनी हंड्रेड परसेंट बोनस देगी, यानी कि आपका चेक होगा दो लाख का। तो ये है अचीवर्स कॉन्क्लेव इंसेंटिव। इसके अलावा और एक बहुत बड़ा बदलाव कंपनी ने किया है, आप देख सकते हैं ग्लोब ट्रॉटर रिवॉर्ड्स। पहले क्या था दोस्तों, अगर आपको विदेश जाना है तो कंपनी का आपको टारगेट क्वालिफाई करना होता था और जैसे आप टारगेट क्वालिफाई करते थे उसके बाद में आपको कंपनी के माध्यम से विदेश जाने का मौका मिलता था। लेकिन कंपनी ने इसमें भी बहुत बड़ा बदलाव किया है। एक ऐसा बदलाव किया है कंपनी ने कि अभी हर इंसान जो सेफ शॉप में काम कर रहा है, हर इंसान को, हर लीडर को विदेश जाने का मौका कंपनी ने दिया है, जो कि रैंक फोर से स्टार्ट है। रैंक फोर से आपको ये रिवॉर्ड मिलना स्टार्ट होगा। आप देख सकते हैं सबसे पहले रैंक फोर में आपको डोमेस्टिक ट्रिप मिलेगा। पूरे इंडिया के अंदर किसी भी जगह पे आपको डोमेस्टिक ट्रिप मिलेगा। उसके बाद में रैंक फाइव में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा और जैसे ही आप रैंक सिक्स अचीव करेंगे, रैंक सिक्स में आपको थाईलैंड जाने का मौका मिलेगा। यानी कि जो भी लीडर इस बिजनेस में रैंक सिक्स अचीव करेगा उसको कंपनी के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट थाईलैंड जाने का मौका मिलेगा। और रैंक सेवन में फिर आपको कुछ नहीं मिलेगा। और रैंक एट से, रैंक एट जो भी लीडर अचीव करेगा उसको दोस्तों दुबई जाने का मौका मिलेगा, लेकिन अकेले नहीं, ये कपल ट्रिप मिलेगा। तो ये बहुत बड़ा बदलाव और बहुत ही शानदार बदलाव कंपनी ने किया है। अब इस कंपनी के अंदर जितने भी लोग दिल से काम करेंगे उनको पूरा वर्ल्ड घूमने का मौका है। आप आगे देख सकते हैं रैंक नाइन में हांगकांग आप जा सकते हैं अपने पार्टनर के साथ में, रैंक टेन में मालदीव्स जा सकते हैं अपने पार्टनर के साथ, रैंक इलेवन में सिंगापुर आप जा सकते हैं, रैंक ट्वेल्व में चाइना जा सकते हैं, रैंक थर्टीन में ईस्टर्न यूरोप आप जा सकते हैं, रैंक फोर्टीन में रशिया जा सकते हैं, रैंक फिफ्टीन में पेरिस एंड स्विट्जरलैंड आपको जाने का मौका है, रैंक सिक्सटीन में लंदन जाने का मौका है, रैंक सेवनटीन में ऑस्ट्रेलिया और रैंक एटीन में यूएसए।
तो दोस्तों, ये बहुत ही शानदार मौका है हर किसी के लिए। आप अपना पासपोर्ट रेडी रखिए, क्योंकि जैसे जैसे आपका रैंक होगा आपको कंपनी के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये टूर मिलेगा। और एक बहुत बड़ा बदलाव किया है कंपनी ने, और इसको हम बोलेंगे एक्सीडेंटल डेथ सेफगार्ड। ये क्या है दोस्तों, इस बिजनेस में आप जैसे सेवेंथ रैंक अचीव करते हैं, सेवेंथ रैंक अचीव करने के बाद में ये कंपनी के माध्यम से आपको एक एक्सीडेंटल डेथ सेफगार्ड दिया जा रहा है। उसमें आपको अगर एक्सीडेंटली किसी का अगर डेथ हो जाता है तो उनको चार लाख रुपए उनके नॉमिनी को मिलेगा। रैंक एट में आप देख सकते हैं छह लाख का इनकम मिलेगा, रैंक नाइन में दस लाख का, और रैंक टेन में पंद्रह लाख और रैंक ग्यारह में पच्चीस लाख। ये क्या है? ये इंश्योरेंस अमाउंट है। अगर इस रैंक में अगर उस इंसान को कुछ हो जाता है, एक्सीडेंटली डेथ हो जाती है, तो उन, उसके बदले उनके नॉमिनी को ये अमाउंट मिलेगा। और ये बहुत ही शानदार अपडेट कंपनी लेके आई है, और आप लोगों ने इतना ध्यान से इस अपडेट को सुना, इसके लिए thank you, thank you so much.